हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं तुम सभी का एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। आज भाई बात करेंगे इंट्रो कैसे बनाया जाता है android पे, बिल्कुल फ्री ऑफ Cost. और नटखट मुटखट बात करी जाए तो बिल्कुल मज़ेदार इंट्रो, जिसको देखने के बाद कोई भी ना बोले अरे भाई ये इंट्रो है क्या है, मेरे को मतलब पसंद आ गया। अच्छा देखो यार, इंट्रो बनाने जा रहे हैं हम लोग, तो तीन यार एक इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ तुम लोगों को कि अगर तुम्हें ये वीडियो नहीं भी पसंद आती है और कोई और वीडियो भी चेकआउट करते हो तो ये तीन चीज़ों का जरूर ध्यान रखना। सबसे पहले क्या कि यार इंट्रो कोशिश करो थोड़ा प्रोफेशनल हो। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसको सोचो इंट्रो को कि वो तुम्हारा सेकंड्स में ख़त्म हो, ना कि वो सेकंड्स में भी सिंगल डिजिट में, क्योंकि अगर बड़ा इंट्रो होता है ना तो कोई नहीं स्किप हो जाता है, सिंपल सी बात है। और लास्ट यही बोलूँगा यार, अगर तुम वो सब्सक्राइब वाला बना रहे हो तो वो काफ़ी ओल्ड हो चुका है, कुछ नए ट्राई करो, ठीक है। तो आज मैं कुछ तुम्हारे लिए नए और बेहतरीन ऐप्स लेके आया हूँ जिनकी मदद से तुम android पे बना सकते हो। दो तो हम लोग ऐप देखने वाले हैं और बाकी दो वेबसाइट देखेंगे। और अगर तुम्हारे पास कंप्यूटर है ना, या पीसी है, या बोल सकते हो लैपटॉप है, या कुछ भी ऐसा कुछ है ना अजीब टाइप का, तो वहाँ पे तुम इन सारे जो वेबसाइट वाली हमारी चीज़ें हैं उनको तुम वेबसाइट पे जाके करोगे तो थोड़ा अच्छा इंतजाम मिलेगा। बाकी android पे तुम सब कुछ कर सकते हो। चलते हैं moving on to the first, जिसकी मदद मैं भी लेने वाला हूँ यार। इसका लिंक तुम्हें मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। First of all link intro maker अपना है एकदम तगड़े वाला। अच्छा, इस सॉफ्टवेयर को मेरे को पसंद क्यों है, क्योंकि मैं भी इससे इंट्रो अब सोच रहा हूँ बनाई जाए। इसमें वैसे तो यार देखा जाए तो काफ़ी हद तक इंट्रो पेड है। हाँ पेड होते हैं यार, सिंपल सी बात है। अब तुम्हें इतने सारे इंट्रो प्रोवाइड कर रही है कंपनी, तो वहाँ पे पेड वेड ये सब चीज़ें रहती है, पर हमें पेड में नहीं जाना है। यहाँ पे देखो जिस पे वीआईपी यहाँ पे ऊपर में ऐसे मार्क आ रहा है ना, ऊपर में देख रहे हो, यहाँ पे ये वाले जो होते हैं ये पेड होते हैं पूरी तरीके से। तुम्हें यार फ्री वाले पे जाना है, फ्री वाले पे जाओगे यहाँ पे ये चीज़ें दिखाने लग जाएगा, इसमें तुम्हें डाउनलोड कर लेना है। अब यहाँ देखो लॉक का भी ऑप्शन होता है। वैसे इसका यार एक बात बताऊँ, ये बहुत सस्ता है। अगर तुम्हें यार एक बारी करना ही है ना, एक बारी एक बारी के लिए कोई ऐप ढूंढना है जिसके अंदर इंट्रो तुम्हें हमेशा मिलते रहे, तो ये सबसे अच्छा है। इसमें कुछ 500 के आसपास लेता है, उसके बाद कम्प्लीटली सारे फ्री। बाकी तुम फ्री में भी कर सकते हो, जैसा मैं पहले ही बता चुका हूँ। तो देख सकते हो भाई यहाँ पे हमारे हमने एक इंट्रो लिया और ये कितना बढ़िया लग रहा है, देख रहे हो, मतलब कि अपने स्टाइल के हिसाब से। और ये फ्री है, बिल्कुल फ्री ऑफ Cost. अच्छा इसमें फ्री की क्या है, ये देखो ये वाटर मार्क है इसका, इसको हटाने के ये लोग देख सकते हो तुम वन सिक्सटी रुपीज़ इतने लेते हैं। और अगर तुम परमानेंट बनना चाहते हो तो इसका कुछ प्राइस है। पर हम यार इसको फ्री में कैसे यूज़ करेंगे, तुम यहाँ पे यार ब्लर कर सकते हो या फिर ऐसे लाइन डर लगा सकते हो। तो ये चीज़ बहुत छोटी है मेरे हिसाब से। और अगर तुम्हें बहुत अच्छी एडिटिंग आती है, नहीं आती तो मेरे को बता देना, मैं बता दूंगा कि यहीं पे यार इस वाले कलर को तुम करके यहाँ पे चढ़ा सकते हो। मतलब सिंपल मैंने जुगाड़ बताया अब, ठीक है, वो तुम्हारे पे तुम करना चाहो कि नहीं। तो यहाँ पर और, और भी ऐसे बहुत सारे इंट्रो मिल जाते हैं, तो तुम्हारा काम आसानी से हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे एंड स्क्रीन ये सब चीज़ें भी मिल जाती है, अगर तुम्हें ये सब भी सर्च में रहता है तो यहाँ से तुम निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा हो गया सबसे पहला app. Moving on to the next one. तो दोस्तों दूसरा जो सॉफ्टवेयर है वो मैंने यहाँ पे डाल लिया है और इसका नाम भाई legend से आता है। legend मैं पर्सनली अभी यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी हद तक तुम मेरी बहुत सारी वीडियोस में देख सकते हो। इसका क्या है ना, इसके अंदर तुम अपने हिसाब से बहुत अच्छा मतलब कि प्रिंट आउट लोगो निकाल सकते हो। ये बहुत सिंपल, डायनेमिक और ईजी टू यूज़ है। अगर तुम्हें ये सब लफड़ों में नहीं पढ़ना है कौन सा हमें सेलेक्ट करना है, कौन सा हमें रखना चाहिए, तो ये तुम्हारे लिए ही बना है। यहाँ स्टार्ट पे जाओ, सिंपल यहाँ पे अपना टेक्स्ट डालो जिस मर्जी का तुम्हारा चैनल हो, जैसे कि यार टेक्निकल चैनल है, मैंने टैग डाल दिया सिर्फ, ठीक है ना, इतना चल जाएगा तुम्हारा काम। और ये मैंने थोड़ा स्टाइल बना दिया और मतलब अपना नाम लिखना है तुम्हें सिंपल। यहाँ देखो अगर तुम पीछे ग्रीन स्क्रीन लगा दोगे इमेज में जाके तो तुम इसे अपने वीडियो में एज अ ग्रीन स्क्रीन भी यूज़ कर सकते हो और थोड़ा ईजी पड़ जाएगा। तुम्हें कोई टेक्स्ट लिखना है, दिखाना है तो वहाँ से तुम ये कर सकते हो, एनिमेशन देख सकते हो यार। यहाँ पे एनिमेशन बड़ी अजीब अजीब और मतलब ये बहुत बढ़िया बढ़िया है यार, सिंपल से बात बताऊँ तो यहाँ फ्रेम वाला ले सकते हो। तो ये सब बहुत सिंपल और डायनेमिक और एक बार के लिए यूज़ या फिर तुम दो तीन बार यूज़ करना चाहो तो बहुत अच्छा है। मतलब ये रेगुलर तुम रख भी सकते हो, तुम्हारे पे डिपेंड करता है यार तुम्हें कितना पसंद आता है। काफ़ी हद तक ये अच्छा सॉफ्टवेयर है मेरे हिसाब से। legend तो काफ़ी प्रीमियम है यार इसका। वैसे मैं बताऊं तो पर्सनली यूज़ कहाँ करना चाहिए तुम्हें, जैसे वीडियो के अंदर नीचे में तुम्हें साइड में कोई टेक्स्ट लिखना है या किसी चीज़ के बारे में दिखाना है, तब इसमें पीछे ग्रीन स्क्रीन लगा के तुम ऐसे वाली चीज़ों को डाल सकते हो, तो काफ़ी अच्छा अट्रैक्टिव लुक मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एक पर्सनल मैंने अपना चॉइस बता दिया, बाकी तुम इंट्रो के लिए यूज़ कर सकते हो। तो ये हमारे दो ऐप हो गए। अब चलते हैं वेबसाइट्स की तरफ। तो सबसे पहले यार हम लोग पहुँच जाते हैं क्रोम में, ठीक है ना, वहीं पर बात करेंगे। तो भाई हम लोग आ चुके हैं अपनी पहली वेबसाइट की तरफ। तो हमारी जो पहली वेबसाइट है वो है भाई renderforest. अब renderforest डायरेक्टली लिखोगे तो यार ये लोग बहुत कुछ बनाते हैं, देख सकते हो तुम, लोगो बनता है बहुत कुछ, तो थोड़ी सी दिक्कत आ जाएगी, इसलिए यार कोशिश करो renderforest intro maker, देख रहे हो ना टॉप पे एकदम लगा रखा है इन लोगों ने, तो इस पे जाना है। और यहाँ देखो ऑनलाइन वीडियो intro maker है जो, इस पे चले जाओ। यहाँ यार एक बात खासियत बता दूँ, इनका थोड़ा वाटर मार्क जो है ना इस तरीके का आएगा, मतलब ऐसे इस तरीके का आएगा शेड में, तो उसको भी तुम हटा सकते हो थोड़ा सा ब्लर करके, पर इनका इंट्रो बहुत ज़बरदस्त होता है। या तुम यार वीडियो को भी थोड़ा क्रॉप करके यूज़ कर सकते हो। ये मैं आइडियाज़ बता रहा हूँ, बाकी तुम पे है, तुम इसको परचेज करो, मैं तो यही बोलूँगा। यहाँ देख सकते हो यार इनके अलग अलग टाइप के एनिमेशन है और सारे एनिमेशन बहुत अच्छे से एडिट हो जाते हैं। मतलब एडिटिंग जो इसके अंदर होगी ना एनिमेशन की, वो काफ़ी अच्छे लेवल की होती है। तो एक बेकार भी अगर तुम्हें कुछ इंट्रो दिख रहा है, उसके सिर्फ तुम्हें मोशंस और ग्राफिक्स अच्छे लग रहे हैं, तो उसको तुम बहुत अच्छा बना सकते हो बिल्कुल इसके अंदर, और अपना स्पेसिफिक यूनिक डिज़ाइन भी तुम्हारा इससे बन जाएगा। यहाँ मैं यार एक सडन सडन के चॉइस ये ले लेता हूँ, मतलब ये ऐसे ही मैंने रैंडम उठा लिया। तो ये जैसे हमारा ये पेज ओपन हो जाएगा, यहाँ तुम इसको थोड़ा सा प्ले कर देता हूँ मैं, तो यहाँ म्यूजिक व्यूजिक सब कुछ ऐड हो जाता है, तुम थोड़ा सा देख भी सकते हो। यहाँ renderforest का देख सकते हो, काफ़ी सिंपल है। और ऐसे ही लोगों, मैं सच बता रहा हूँ तुम्हें, ऐसे इंट्रो ज़्यादा चलते हैं। तुमने अगर डायनेमिक और ऐसे इंट्रो बना लिया, मतलब डायनेमिक नहीं, मतलब एकदम तबड़क तो एकदम आग निकल रही है, कहीं से पानी घुस रहा है और ऐसे एकदम ऊपर ऊंचा नीचे दाएं बाएं जा रहा है, वैसे इंट्रो कुछ टाइम के लिए सही लगते हैं, पर हाँ सिंपल बहुत लंबे टाइम तक टिकते हैं, ये बात तो है। अब यहाँ पे क्रिएट नाउ पे हम लोग क्लिक करेंगे और सिंपल तुम यहाँ से आराम से इसे क्रिएट करके रेंडर कर सकते हो। बहुत आराम से प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम लगता है मानते हैं। यहाँ से फिर तुम जब इसमें सब कुछ एडिट कर लोगे तो यहाँ देखो ये प्ले वाले बटन पे जाके प्रोसीड एनीवेज पे तुम यहाँ से कर सकते हो। ये तो हमारी हो गई पहली वेबसाइट। अब moving on to the next website, वहाँ पहुँचते हैं। तो यार हमारी लास्ट जो वेबसाइट है और इस वीडियो का लास्ट जो हमारा ऐप बोल सकते हो या कुछ भी जो हमारे हमारी हेल्प करता है इंट्रो बनाने के, वो है यार panzoid। नाम अजीब है थोड़ा सा इसका। panzoid यार काफ़ी ओपन सोर्स मैं बोलूँगा, ओपन सोर्स तो नहीं वैसे बोलना चाहिए, ये मतलब सॉफ्टवेयर फ्री टू यूज़ है। और इसके अंदर panzoid, एक सेकेंड रुको यार, इसके अंदर भी आ गई इंट्रो लिखना ही पड़ेगा तभी ये लोग मानेंगे। Intro maker ऑनलाइन, ये सब काम ऑनलाइन ये लोग करते हैं। तो यहाँ पे intro maker है, इस पे चले जाएंगे। तो panzoid काफ़ी ओपन सोर्स है यार, मैं बताऊँ जहाँ तक मेरे को पता है। और इसके अंदर तुम क्रिएटर भी बन सकते हो, अगर तुम यार ये सब बनाते हो ना तो तुम्हारा काम इस पर काम भी डाल सकते हो बिल्कुल। और यहाँ से तुम चूज़ कर सकते हो what ever you want. इसके अंदर एक चीज़ है, इसमें थोड़ा सा ना जो बनता है तुम्हारा ये इंट्रो, ये काफ़ी ज़्यादा dynamic range का बनता है, मतलब तुम उसके हर एक एंगल पे वर्क कर सकते हो। यहाँ पे तुम कोई सा भी सेलेक्ट कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे एक मैं ले ही लेता हूँ, यहाँ पे यहाँ मैं आ गया यहाँ, और यहाँ देख सकते हो मैंने क्लिप में वहाँ पे क्लिप बोर्ड पे करा। और यहाँ देख सकते हो कोई सा भी ले लो, इसमें थोड़ी सी एडिटिंग में दिक्कत आएगी क्योंकि यार ये तुम जानते हो पीसी के लिए ज़्यादा अच्छे से डिज़ाइन करा गया, तो यहाँ तुम डेस्कटॉप साइड भी कर सकते हो एज if you want. और यहाँ ये देख सकते हो थोड़ा सा टाइम इसमें लेगा। ये देखो अब ये वाला जो प्रोजेक्ट है ये दिखेगा नहीं यार, ध्यान से देखो, है ना, पर इसको तुम एडिट बहुत अच्छा यहाँ से कर सकते हो। मेरे को आज भी याद है मैंने पहला वाला इसी से करा था जो मैंने बनाया था, तो ये देख सकते हो अपना इंट्रो। तो यही है, थोड़ा सा इसमें दिखने का दिक्कत आएगी क्योंकि android स्क्रीन थोड़ी सी दिक्कत दे देती है, इसलिए अगर पीसी है तो वहाँ ज़्यादा अच्छा मिलेगा। और यहाँ से तुम इसे एडिट वेडिट सब कुछ कर सकते हो। एडिट वेडिट करने के बाद सेव कर दो। ये यार फ्री टू यूज़ है panzoid, जहाँ तक मुझे पता है तुम इसको यूज़ कर सकते हो, वाटर मार्क की कोई दिक्कत दिक्कत नहीं। पर हाँ, इस पर थोड़ा एडिट करने में टाइम लग सकता है, एक बार सीख जाओगे उसके बाद तुम इसको अच्छे से एनिमेट कर सकते हो। कैमरा देख रहे हो, कैमरा रोलिंग एक्शन, तुम सब कुछ अपनी तरफ से, मतलब किस एंगल से किधर जाएगा वो सब कुछ हर एक डायमेंशन सेट कर सकते हो, एक्स वाई जेड माइनस में एक्स में जो भी जितना भी है प्लस माइनस सब कुछ। तो ये काफ़ी अच्छा ऐप है। तो ऐप नहीं यार वेबसाइट है, ये ऑनलाइन बनाते हैं ये सारे, देखा जाए तो ऐड चल रही है ऊपर देख सकते हो। तो ये कुछ भाई हमारे चार बोला जाए तो तरीके थे जिससे तुम बना सकते हो तो इंट्रो अपने android डिवाइस पे, कभी पीसी पे भी जरूर बताएंगे और अच्छे अच्छे। बाकी आज की वीडियो में इतने, अगर पसंद आए हो तो लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब और शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।